Hello everyone, good morning, नमस्कार। 17 मई 2024 और the Indian Express newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपका कोई ओपिनियन है, कोई सजेशन है या कोई क्वेश्चन है तो आप सीधा इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। स्टार्ट करते हैं इंडियन एक्सप्रेस के फर्स्ट पेज के बारे में और कुछ इंपॉर्टेंट और ब्रीफ इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। कुछ छोटी-छोटी न्यूज़ है, जैसे देश भर में इलेक्शन चल रहा है और इलेक्शन के अंदर अलग-अलग फेजेज़ के अंदर इलेक्शन हो रहा है, जिसमें सात फेजेज़ में इलेक्शन होगा और उसमें से चार फेजेज़ कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप चारों फेजेज़ के वोटर टर्नआउट के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखें तो इसमें ये बताया गया है कि अराउंड टू थर्ड वोटर जो है वोटिंग के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यानी वन थर्ड वोटर वोटिंग के अंदर पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहे हैं। ये ट्रेंड लगभग सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन के आसपास आपको नज़र आएगा। इसके अलावा यहाँ पर ये फोटोग्राफ दिखाई दे रहा है, ये न्यूज़ खैर हम वर्ल्ड अफेयर या दुनिया का जो एक इम्पोर्टेंट हिस्से को कवर करता है उसमें भी पढ़ेंगे। रशिया के प्रेसिडेंट जो है छः साल के लिए फिर से इलेक्ट हुए हैं, दो हज़ार तीस तक प्रेसिडेंट रहेंगे और उनकी जो पहली फॉरेन विजिट है वो चाइना के अंदर है। और इस कॉन्टेक्स्ट में जब ये चाइना की विजिट पर गए तो उन्होंने अनाउंस किया न्यू ईरा, यानी दुनिया भर में एक न्यू ईरा पार्टनरशिप जो है हम लोग प्लेस करते हैं। इस न्यूज़ के बारे में जब वर्ल्ड अफेयर में पढ़ेंगे तो डिटेल से हम लोग कवर करेंगे। यहाँ पर ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ। इस पेज की केवल एक ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो है सुप्रीम कोर्ट ने एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को कहा है कि भाई आप जो prevention of money laundering act है इसके थ्रू जो है अरेस्ट के कॉन्टेक्स्ट में आपको अगर किसी व्यक्ति को इस कानून के अंदर अरेस्ट करना है तो भाई अपने हिसाब से डिसीजन नहीं लेंगे, आपको प्रायर रिक्वायरमेंट होगी कि आप कोर्ट की परमिशन लें। यानी किसी व्यक्ति को अगर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट अरेस्ट करती है prevention of money laundering act के अंडर तो आपको उससे पहले कोर्ट की परमिशन लेनी पड़ेगी। ये जानकारी जो है वो दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने रूल किया कि भाई एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट डायरेक्टली अरेस्ट नहीं कर सकती किसी व्यक्ति को, खासकर प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग में आपको स्पेशल कोर्ट से परमिशन लेनी पड़ेगी और एक तरीके से अगर कस्टडी के अंदर लेना चाहते हैं तो कोर्ट से आप अप्रोच करिए। ये जस्टिस ए एस ओका उज्ज्वल भुयान की जो बेंच है उन्होंने जजमेंट दी है। इसके अलावा ये बताया गया कि जो सेक्शंस है, वेरियस सेक्शंस है, अगर कस्टडी में लेना चाहती तो भाई आपके लिए आपको उससे पहले स्पेशल कोर्ट में अप्लाई करना पड़ेगा, राइट। आपके लिए एक सवाल है, ये हमने थोड़े दिन पहले डिस्कस भी किया था। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट एक एजेंसी है जो कंटिन्यू न्यूज़ में है और ये एजेंसी अगर हम बात करें एक मिनिस्ट-, मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है या उसके अंदर डायरेक्टली वो नोडल मिनिस्ट्री है, तो इसीलिए कई बार एलिगेशन भी लगते हैं कि इसका क्या मिसयूज़ हो रहा है, नहीं हो रहा है। एक तो आपको बताना कि किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है, दूसरा जो आपके लिए सवाल है वो आपको कमेंट करना है कि कौन-कौन से लॉज के थ्रू जो है ये पावर जनरेट करते हैं, जिसमें से एक यहाँ पर मेंशन है मनी लॉन्ड्रिंग प्रिवेंशन और मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, इसके थ्रू पावर जनरेट करती है। दो और इम्पोर्टेंट लॉज है जिसके थ्रू एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट अपनी पावर जनरेट करती है, तो उनके बारे में भी आपको नीचे कमेंट करना है। आगे बढ़ते हैं और कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग एनालिसिस करते हैं जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड होगी, जिसका सीधा-सीधा रिलेशन जो होगा वो एग्ज़ाम से होने वाला है। अगर आप बीच के कुछ पेजेस के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इलेक्शन चल रहा है तो पॉलिटिकल कैंपेन्स की जो न्यूज़ है वो आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगी। इसके बाद बात करते हैं पेज नंबर छः। पेज नंबर छः जो है वो है एक इम्पोर्टेंट न्यूज़। अभी आपको पता होगा वाराणसी के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, होंगे अभी लास्ट फेज के अंदर, उसके लिए नॉमिनेशन फाइल हो रहे थे और नॉमिनेशन फाइल होते समय एक व्यक्ति हैं श्याम रंगीला, इन्होंने कहा कि भाई मैं भी नॉमिनेशन फाइल करना चाहता हूँ। इनके नॉमिनेशन को रिजेक्ट कर दिया गया है। ये रिजेक्ट करने के पीछे क्या आ, एक तरीके से रूल्स होते हैं, उस रूल्स को बेसिकली बताया गया है, या कॉन्स्टिट्यूशन में या लॉज के अंदर क्या चीज़ें बताई गई उसके बारे में बता हम लोग डिस्कस करते हैं। रिटर्निंग ऑफिसर जो है वाराणसी के, उन्होंने कॉमेडियन है श्याम रंगीला, इनका नॉमिनेशन रिजेक्ट कर दिया कि ये इनकम्प्लीट था। जहां से भारत के प्राइम मिनिस्टर जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं वहीं से इन्होंने नॉमिनेशन किया था। लास्ट फेज के अंदर इलेक्शन होने वाला है। नॉमिनेशन रिजेक्ट होने के बाद इन्होंने कहीं ना कहीं एलिगेशन लगाया कि उनका एक एज ए सिटीजन्स के रूप में जो फंडामेंटल राइट है, इलेक्शन लड़ सकता है कोई भी व्यक्ति, उस कॉन्टेक्स्ट में उसको छीना गया है। तो ये पूरी न्यूज़ को स्कैन किया गया, क्या ये पॉलिटिकल एलिगेशन है, वास्तव में रियलिटी क्या है, उसके बारे में बताया गया। पहली बात, इनका नॉमिनेशन रिजेक्ट क्यों किया गया, इनको बताया गया कि नॉमिनेशन जो रिजेक्ट हुआ है वो वाराणसी के district magistrate and R O S Rajalingam ने कहा कि भाई आपका नॉमिनेशन इसलिए रिजेक्ट हुआ है क्योंकि आपने एफिडेविट जो सबमिट किया था वो इनकम्प्लीट है, आपने ओथ और अफर्मेशन की कॉपी जो है वो अटैच नहीं की थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने कभी देखा होगा जब नॉमिनेशन कोई कैंडिडेट करता है तो वो रिटर्निंग ऑफिसर के सामने ओथ भी लेता है, राइट। एज पर आर्टिकल 84 कॉन्स्टिट्यूशन के एक सिटीजन जो इलेक्शन लड़ना चाहता है उसको इलेक्शन कमीशन के जो ऑथराइज पर्सनस है उसके सामने शपथ लेनी पड़ती है एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के साथ ट्रू फेथ रखने की और देश की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी को अपहोल्ड करने की। यूजुअली रिटर्निंग ऑफिसर और the assistant returning officer ARO जो है उसको ऑथराइज किया जाता है। इलेक्शन कमीशन की जो हैंडबुक है फॉर आर ओ 2023 ये बोलती है कि ओथ और अफर्मेशन जो है ये एक तरीके से फिक्स डेट से पहले होनी चाहिए और डॉक्यूमेंट की स्क्रूटनी से पहले होनी चाहिए, यानी ये वेडनेसडे को ही होनी चाहिए थी। इलेक्शन कमीशन ने रूल्स किया कि ये मैंडेट है कि एक कैंडिडेट जो है ओथ जब वो लेंगे उसके बाद एक रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है उसके ऊपर सिग्नेचर भी करेंगे। ये चीज़ें इसमें मिसिंग है। और इन्होंने क्या कहा, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कैंसिल हो सकता है नॉमिनेशन अगर आपने ओथ नहीं लिया और उसके ऊपर सिग्नेचर नहीं किए। अब इनका एलिगेशन क्या है, ये बोल रहे हैं कि भाई आ, पहली बात तो हमें अलाउ नहीं किया गया डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ऑफिस में नॉमिनेशन फाइल करते टाइम, और उस टाइम पे जब प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेशन कर रहे थे तो उनको अलाउ नहीं किया गया। जनरली होता ये है कि एक समय पर केवल एक कैंडिडेट ही नॉमिनेशन फाइल कर सकता है। एज़ पर रूल एक कैंडिडेट के साथ चार लोग हो सकते हैं नॉमिनेशन के टाइम पे। और इलेक्शन कमीशन की रूल्स की अगर हम बात करते हैं तो नॉमिनेशन जो है 11 टू 3 पीएम के बीच में ही एक्सेप्ट किए जा सकते हैं। इन्होंने कहा कि मैं दो बज के अट्ठावन मिनट पर वहाँ पर गया और ये डेडलाइन दो मिनट की डेडलाइन मुझे मेरे पास थी, इसलिए एक तरीके से आ, कहीं ना कहीं कहा गया कि भाई, और इन्होंने कहा कि रिटर्निंग ऑफिसर ने आ, ये नहीं बताया कि एफिडेविट मिसिंग है, इन, इसके अलावा इन्होंने ये नहीं बताया कि नॉमिनेशन के लिए ओथ की रिक्वायरमेंट है। रिटर्निंग ऑफिसर कभी ये नहीं बताएगा कि आपको क्या डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है। जो भी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है वो आपके लॉयर्स को तैयार करने पड़ते हैं। रिजेक्ट होने की चांसेस को रिड्यूस करने के लिए कई बार हमने देखा है कि अल्टरनेट नॉमिनेशंस भी होते हैं, बैकअप नॉमिनेशन जिसको बोला जाता है। तो ये जो कहना कि भाई इन्होंने नहीं बताया, टीचर ये नहीं बताएगा कि आपको एग्ज़ाम में क्या-क्या लेकर आना है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। तो आ, ये तो एलिगेशन थोड़ा सा पॉलिटिकल ज़्यादा नज़र आता है। अगर आप रूल्स के हिसाब से बात करें तो आपको ये लेकर आना ही था जिसको इन्होंने मिस किया। और बहुत समय होता है नॉमिनेशन में, ऐसा नहीं कि एक दिन में नॉमिनेशन होता है, आई थिंक सात आठ दिन या दस दिन कम से कम मिलते हैं नॉमिनेशन के लिए। ऑप्शंस क्या है इनके पास? जनरली स्क्रूटनी जो की जाती है ये आरओ के द्वारा की जाती है, जो कि क्वासी जुडिशियल फंक्शन है। रिटर्निंग ऑफिसर जो है ये डिस्चार्ज करता है अपने फंक्शन को, लेकिन अगर किसी कैंडिडेट को लगता है कि भाई रिटर्निंग ऑफिसर ने उनके साथ अनफेयर किया है और उनके अगेंस्ट फिर एक इलेक्शन पिटिशन फाइल की जा सकती है जो रिजेक्शन ऑफ नॉमिनेशन को चैलेंज कर सकती है। यानी अगर इनको लगता है कि भाई इनका नॉमिनेशन जानबूझकर कैंसिल किया गया है तो इस कॉन्टेक्स्ट में इनके पास ऑप्शन है कि ये जाएं और इलेक्शन पिटिशन फाइल करें नॉमिनेशन कैंसिल के अगेंस्ट। तो ये ऑप्शन भी इनके पास होगा।
आगे बढ़ते हैं और कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग स्कैन करने की कोशिश करते हैं जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड होगी, जिसका सीधा रिलेशन जो है वो एग्ज़ाम से होने वाला है। इसमें एक क्लासिक एडिटोरियल हमें डिस्कस करना एक छोटा सा लेकिन इम्पोर्टेंट है। ए वेलकम मैसेज करके जो टाइटल दिया गया है, ये आर्टिकल आ, कल जो न्यूज़ आई थी जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट द्वारा जो न्यूज़ क्लिक के फाउंडर है उनको अरेस्ट किया गया था, उस अरेस्ट को बोला गया था कि ये इनवैलिड है, आपका अरेस्ट सही नहीं है, आपने रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं किया और एक तरीके से फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन हुआ है। तो इस आर्टिकल को हम स्कैन करेंगे, इसके बारे में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें उसके बारे में बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है इसको आ, कह सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है, रीइंफोर्स करता है ड्यू प्रोसेस को और आ, भले ही आपका ऑफेंस कुछ भी हो लेकिन एक ड्यू प्रोसेस होना चाहिए। द यहाँ पर ये बताया गया कि two fundamental principle of jurisprudence के बारे में बताया गया, बेल नॉट जेल ये प्रायोरिटी होनी चाहिए और इनोसेंट को जब तक गिल्टी प्रूव नहीं हो जाता तब तक आप एक तरीके से आ, उसके बारे में ऐसा नहीं कि भाई क्रिमिनल इस तरह के वर्ड्स भी यूज़ नहीं हो सकते। एक केस आता है स्पेशल लॉज के अंदर, for example prevention of money laundering act के अंदर, नारकोटिक ड्रग्स के अंदर, psychotropic substances act and unlawful activities prevention act, इस तरह के जो केसेज है उसमें इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज और प्रोसिक्यूशन जो है वो आ, उनको एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर मिलती है कि अरेस्ट कर सकते हैं, डिटेंशन किया जा सकता है और इस तरह के लॉज के थ्रू एक्यूज के ऊपर एक तरीके से बर्डन भी इंक्रीज होता है। कई बार इनके प्रोविज़न जो बहुत ज़्यादा टफ होते हैं जिसकी वजह से बेल मिलना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो अरेस्ट हुआ था, जो न्यूज़ क्लिक पोर्टल के फाउंडर एडिटर हैं प्रबीर पुरकायस्थ करके, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब आप कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन के बारे में बात करते हैं तो आर्टिकल 22 में एक प्रिंसिपल है, एक प्रैक्टिस है जिसको फॉलो किया जाना चाहिए था। और यहाँ पर अर्ग्यू किया गया कि जो पुरकायस्थ है इन इनको अक्यूज़ है कि भाई सीरियस ऑफेंस इन्होंने किया है, इनको कंपेयर किया गया टेररिस्ट एक्ट के द्वारा, यानी एक तरीके से फंडिंग आप ले रहे हैं फॉरेन कंट्री से। इनके ऊपर एलिगेशन क्या था कि फॉरेन कंट्री से फंडिंग ले रहे हैं, चाइनीज़ फंडिंग ले रहे हैं एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ के कॉन्टेक्स्ट में, राइट, या एजेंडा प्रमोट करने के लिए। तो एक बेंच थी बी आर गवई और संदीप मेहता की, उन्होंने कहा कि हर एक अक्यूज़ को एक फंडामेंटल और स्टेचुरी राइट है कि उसको पहले तो इन्फॉर्म करो कि भाई आपने इनको अरेस्ट किया है किस बेसिस पर, और ये राइटिंग में होना चाहिए, यानी रिटर्न ऑर्डर होना चाहिए अरेस्ट के पहले। आ, दूसरा, जब आप अरेस्ट कर रहे हैं तो एक कॉपी जो है उनको देंगे जिसको अरेस्ट किया जा रहा है, क्योंकि एक व्यक्ति को राइट है कि वो अपने आप को डिफेंड करने के लिए कोर्ट में अपने लेवल पर या अपने लॉयर्स के थ्रू जो है एक तरीके से अपने को आपको रिप्रेजेंटेशन करें। लीगल सिस्टम में प्रोसेस ये होता है कि जब आप पनिशमेंट के बारे में, इंटीग्रिटी और TECHNICAL प्रोसीजर के बारे में बात करते हैं, ये इनइम्पीचेबल होना चाहिए। आर्टिकल 22(1 ये बोलता है कि कोई भी और किसी भी व्यक्ति को एक तरीके से डिनाई नहीं किया जा सकता है कि वो अपना कंसल्टेशन ना करे और अपने आप को डिफेंड करने का राइट उसको ना मिले लीगल प्रैक्टिशनर के थ्रू, यानी अपने लॉयर्स के थ्रू एक व्यक्ति को अपने आप को डिफेंड करने का राइट है। ये जजमेंट आई थी Pankaj Bansal versus Union of India 2023 की। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई आपको कॉपी देनी चाहिए थी अरेस्ट की। दूसरा, यहाँ पर सिमिलर प्रोविजंस की अगर हम बात करते हैं यूएपी के बारे में, तो ये अनफ ग्राउंड प्रोवाइड नहीं करते या जो तरीका था वो सही नहीं था, इसेंशियली और सिग्निफिकेंट इंडिकेट करता है। और कोर्ट ने कहा कि फंडामेंटल राइट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये भी क्लियर किया कि भाई यहाँ पर जो इनको बेल प्रोवाइड की गई है या एक तरीके से जो अरेस्ट के बारे में बताया गया, इससे केस की मेरिट पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, केस कंटिन्यू चलता रहेगा। और अंडरलाइन करते हैं कि हमें एक तरीके से प्रैक्टिसेस में एक अल्टरनेटिव जस्टिस सिस्टम जिसमें हीनियस क्राइम्स का दायरा आता है, जैसे कई क्राइम होते हैं जो नेशनल सिक्योरिटी के रिस्पेक्ट में होते हैं, उस कॉन्टेक्स्ट को ध्यान रखना है। इसके अलावा एक डेटा इंडिकेट किया गया है कि पिछले कुछ सालों में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो जो है, जिसमें ये बताया गया कि यूएपी या अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट के केसेस 2022 के कंपेयर में बढ़े हैं। इसके अलावा करंट गवर्नमेंट जो है prevention of money laundering act act के जो केसेज है ये साढ़े चार सौ परसेंट तक इंक्रीज हो गए हैं। तो ये अपने आप में कहीं ना कहीं इंटरेस्टिंग भी है और चैलेंजिंग भी है, और इंश्योर करना कि आप इंडिविजुअल राइट्स में supreme court as a guardian भी काम कर रही है। ड्यू प्रोसेस फॉलो किया जाना चाहिए, TECHNICAL प्रोसीजर फॉलो किया जाना चाहिए। और जब आप ये सब चीज़ें करेंगे तो एक व्यक्ति के जो बेसिक फंडामेंटल राइट हैं अंडर आर्टिकल 22 उनको भी इंश्योर करना ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसलिए जितनी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज है वो ये मेक श्योर करेंगी कि जब आप इस तरह के एक्शंस लें तो उस कॉन्टेक्स्ट में आपको लोगों के फंडामेंटल राइट्स के बारे में और जो अरेस्ट करने का प्रोसीजर है उसको भी क्लैरिफाई किया गया यहाँ पे। इसके बाद आ, हमने फ्रंट पेज पे एक फोटोग्राफ देखा था, रशियन प्रेसिडेंट जो है पहली फॉरेन विजिट के रूप में अभी गए चाइना के अंदर और उन्होंने कई सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया। सबसे पहले तो बताया गया कि आ, चाइना और रशिया जो है ये प्लेज करते हैं कि न्यू यूरोप पार्टनरशिप को फॉलो करेंगे और ये आ, कहा गया कि यूनाइटेड स्टेट को जो एग्रेसिव कोल्ड वार की जो स्ट्रेटजी है वो छोड़नी पड़ेगी, नैरो ये ग्रुप्स बना रहे हैं, इस तरीके से एक तरीके से एलिगेशन लगाया गया।
दो हज़ार बाईस में अनाउंसमेंट किया गया था कि हमारी रिलेशनशिप में, पार्टनरशिप में कोई लिमिट नहीं होगी और अलग-अलग इश्यूज़ पर डिस्कस करना हो, यूनाइटेड स्टेट से लेकर security issue, Taiwan, North Korea, Ukraine, नई टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, इन सब पर इन्होंने डिस्कस किया, बातचीत करी। इसके अलावा कोल्ड वार मेंटेलिटी से बाहर आने की, इन्होंने कहा कि भाई आप बाहर आइए कोल्ड वार मेंटेलिटी से, नैरो ग्रुप से। जनरली जब नैरो ग्रुप और कोल्ड वार की मेंटेलिटी के बारे में जब ये बात करते हैं ना, तो इसका सीधा सीधा टारगेट होता है किसको, जो क्वाड ग्रुप है, क्वाड एक तरीके से अलायंस है, उसको ये टारगेट करते हैं। तो ये अपने आप में इंटरेस्टिंग है। इसके अलावा जॉर्जिया एक कंट्री है, वहाँ पर पार्लियामेंट ने एक बिल पास कर दिया जिसमें कंट्रोवर्शियल मीडिया बिल बोला गया कि भाई अगर कोई मीडिया नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन या नॉन प्रॉफिट और, और ग्रुप जो है वो बीस परसेंट से ज़्यादा फंडिंग का हिस्सा जो आ, बाहर से लेगा उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाएंगे। इस बिल को वीटो करेंगे जॉर्जिया के प्रेसिडेंट, ये जॉर्जिया के प्रेसिडेंट ने कहा है। जॉर्जिया का थोड़ा सा ज्योग्राफिकल अगर आप लोकेशन देखेंगे तो ये मेनली चार कंट्री से बाउंड्री शेयर करेगी, तुर्की, आर्मेनिया, अजरबैजान और रशिया। इसके ठीक लेफ्ट हैंड साइड में ब्लैक सी आपको देखने को मिलेगा। आप लोगों के लिए सेकंड सवाल भी यही है, आप यहाँ से देखिए ब्लैक सी को और नीचे कमेंट करना है कि ब्लैक सी से कौन-कौन सी कंट्रीज़ की बाउंड्री लगती है, यानी ब्लैक सी के आसपास कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ है जिसके बारे में आपको आ, देखना है। यूपीएससी ने सवाल एक बार पूछा था टर्की के बारे में कि टर्की की ज्योग्राफिकल लोकेशन मेडिटेरेनियन सी और ब्लैक सी के ठीक बीच में आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा बिजनेस सेक्शन में कोई पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है, जस्ट एक न्यूज़ है कि टैरिफ वार जो है यूएस के साथ ये चाइनीज़ प्रोडक्ट प्रोडक्ट की डंपिंग को ट्रिगर कर सकता है। दो चीज़ें जो बताई गई है, टैरिफ वार का मतलब क्या है कि एक दूसरे के प्रोडक्ट पर टैरिफ या टैक्स इंक्रीज़ कर देना, और डंपिंग क्या होता है, जैसे मान लेते हैं भारत में कोई चीज़ जो है वो सौ रुपये की मिल रही है, चाइना के प्रोडक्ट आए वो पचास रुपये में चीज़ें बिकनी शुरू हुई है ना, तो चाइनीज चीज़ों की डिमांड बढ़ गई, भारत की जो लोकल चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो गई। तो इस कॉन्टेक्स्ट में लोकल मार्केट को डंप करना मतलब एक तरीके से सस्ती चीज़ें अवेलेबल करवा दी, उसके बाद मार्केट को टेक ओवर किया जाएगा, लोकल या आ, जो इंडस्ट्री है उसको कहीं ना कहीं डैमेज करता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में आ, जो हम देखते हैं कि लोकल प्रोडक्ट को सेव करने के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटीज जो है वो लगाई जाती है उस प्रोडक्ट को सेव करने के लिए, राइट। तो आज के इंडियन एक्सप्रेस के इस न्यूज़ एनालिसिस में, एडिटोरियल एनालिसिस में फ़िलहाल इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।